तो वर्ल्ड कप 2023 समाप्त हो गया और यहाँ पे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप यानी कि जो 2024 में स्टार्ट होने वाला उससे पहले बहुत सारे बायलेटरल सीरीज टी ट्वेंटी के देखने को मिलेंगे। उसमें से एक है 1st t20 match, पांच टी ट्वेंटी का मैच है जो कि इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच मैच खेला जाएगा। इंडिया अपने सीनियर प्लेयर को रेस्ट दी है, वही बात करें इंडिया अपने यंग प्लेयर को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए तैयार कर रही है और बहुत सारे यंग प्लेयर्स को इस मैच में मौका दे रही है, इस सीरीज में मौका दे रही है। वही ऑस्ट्रेलिया 2023 की चैंपियन रही है वर्ल्ड कप ओडीआई में और यहाँ पे इसके बाद टेस्ट में भी चैंपियन रह चुकी है, तो इनकी निगाहें पूरी है कि ये 2024 में भी वर्ल्ड कप उठाए। और साथ में भाई मेरे अपने बहुत सारे ऐसे प्लेयर है जो कि वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट किए थे, उनको इस सीरीज में अभी तक रखी है वर्ल्ड कप के, मतलब कोई भी थोड़ा सा भी चूक नहीं करना चाहती। वर्ल्ड कप 2023 कंटिन्यू मैच खेलने के लिए अपने प्लेयर्स को मौका दे रही है। बहुत लोग सोच रहे होंगे कि ये रिवेंज लेने वाला टाइम है, तो बिल्कुल ऐसा मत सोचिए, क्योंकि यहाँ पे अगर इंडिया, अगर ये कोई बड़ी सीरीज नहीं है, इंडिया अगर इस सीरीज में जीत भी जाती है तो रिवेंज वाला बात नहीं होगी। हाँ, वो रिवेंज तब होगा जबकि इंडिया ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप 2024 के फाइनल में दोनों भिड़ेगी और मैच इंडिया जीतेगी दोनों फाइनल में आके। तो कौन जीतेगा इस मैच में, बहुत सारे अपडेट मिलेंगे, क्या होने वाला है मैच में, कैसे, आप जैसा कि जानते हो और वर्ल्ड कप फाइनल था, पूरे मार्केट से अलग काम दिया गया था। जो भाई नहीं हमसे जुड़े हो जाइए, जैकपॉट एंट्री कराया गया था फाइनल मैच में भाई मेरे ऑल सेशन पास के साथ एंट्री थी। एक बार टेलीग्राम मेरे ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फर्स्ट कमेंट में दे दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स फर्स्ट कमेंट में ध्यान रखना, वहीं पे होगा मेरा ओरिजिनल टेलीग्राम का। तो काम चेक कर लेना भाई मेरे, बेहतर और हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ काम दिया जाता है। तेईस नवंबर थर्सडे को मैच खेला जाएगा seven P M Indian standard time पे और वाइजैग में मैच खेला जाएगा Rajapaksa Reddy ACA VDC cricket stadium Visakhapatnam में। मेरा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे दिख रहा है nine three one nine four zero nine five two five. कुछ भी डाउट हो मैच से रिलेटेड आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी फ्री डेमो मैच हमारे टेलीग्राम पे आते रहता है। फाइनल भी मैच काफी धमाकेदार कराया गया था, एक बार जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन फर्स्ट कमेंट पे दे दूंगा, तो आपको बोलूंगा एक बार मार्केट से कंपेयर कर लेना, काम आपको जरूर अच्छा लगेगा। हेड टू हेड बात करेंगे, रिकॉर्ड क्या है दोनों टीम को, 25 मैच दोनों टीम ने अभी तक खेल चुके हैं, 15 इंडिया ने जीता है, 10 ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। बायलेटरल सीरीज में यहाँ पे टी ट्वेंटी में इंडिया का रिकॉर्ड काफी अच्छा है, बेहतर है। लेकिन ध्यान में रखिएगा 2022 में जो कि वर्ल्ड कप खेला गया था, इससे पहले ऑस्ट्रेलिया चैंपियन रह चुकी है। लास्ट पांच मैचों में देखोगे तीन मैच इंडिया ने जीता है, दो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। 2022 का सीरीज हुआ था इन दोनों टीम के बीच, जिसमें से इंडिया ने सीरीज जीता था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, टी ट्वेंटी में। बात करेंगे यहाँ पे इस वेन्यू की बात करें, इस वेन्यू पे टोटल एक मैच खेले जा चुके हैं, एक में से एक ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। इस पिच पे 126 रन 2022 में मैच हुआ था, 25 नवंबर। और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ने 127 चेस किया था, 127 रन का टारगेट था जो कि चेस किया था लास्ट मैच। pitch report, ज्यादातर मैच इस पिच पे नहीं खेले जा चुके हैं, तीन मैच इस पिच पे खेला जा चुके हैं। फर्स्ट बैट करते हुए एक और सेकंड बैट करते हुए दो बार टीम जीती है। और यहाँ पे जो कि तीनों मैच हुए देख सकते हो, साउथ अफ्रीका वर्सेस इंडिया 131, एक सौ नवासी यहाँ पे इंडिया ने टारगेट दिया था। और श्रीलंका वर्सेस इंडिया बेरासी पे ऑल आउट हो चुकी थी, इंडिया ने जीता था। तीन में से दो मैच इंडिया यहाँ पे इस पिच पे जीत के आ रहे हैं और एक तो इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का सीरीज था, सीरीज का एक मैच था। बॉलिंग पिच है, बॉलिंग को काफी यहाँ पे मदद मिल रही है। एक्सपेक्टेड स्कोर 160 प्लस एक्सपेक्ट किया जा रहा है। और वही बात करेंगे बिलो एक सौ पचास पैंसठ के बिलो जो भी स्कोर होगा इस पिच पे आसानी से चेस होगा। पेसर फ्रेंडली है, स्पिनर भी यहाँ पे, यानी कि बॉलिंग पिच है, थोड़ा बॉलिंग को मदद मिलती है। तो दोनों यहाँ पे पेसर और यहाँ पे स्पिनर दोनों को मदद मिलेगा इस, इस पिच पे। टॉस विनर डेफिनेटली थोड़ा नाइट का मैच है, इवनिंग का मैच है सात बजे। और यहाँ पे ड्यू बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाएगा। ड्यू अगर आ गया तो समझिए कि सेकंड बैट करते हुए स्कोर 170-80 भी ड्यू बहुत इंपॉर्टेंट चेस हो जाएगा। यहाँ पे ड्यू इंपॉर्टेंट रोल निभाएगा इस मैच में। रिसेंट फॉर्म देखने को मिलेगा भाई मेरे। इंडिया की बात करें, इंडिया ने वेस्ट इंडीज से सीरीज हारा था टी ट्वेंटी हार्दिक पांड्या का। इससे पहले इसके बाद में हुआ था आयरलैंड का सीरीज हुआ था, जसप्रीत बुमराह कैप्टन रहते। और यहाँ पे दो मैच का सीरीज हुआ था, एक मैच नो रिजल्ट हुआ था, सीरीज जीता था। ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका का टी ट्वेंटी में इनके होम पिच पे हरा के आ रही है। इससे पहले दो मैच जीत की जीती थी ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप का, शायद इससे पहले खेली थी। team news बता दें यहाँ पे इंडिया की तरफ से बहुत सारे प्लेयर को रेस्ट दिया गया। सूर्य कुमार यादव स्क्वाड को लीड करेंगे। ऑल प्लेयर जो कि इंपॉर्टेंस है, कोहली, रोहित, ये सब, जसप्रीत बुमराह सारे मिस करे। अक्षर पटेल रिटर्न हो चुके हैं प्लेयर में, यंग प्लेयर को मौका दिया जा रहा है। और यहाँ पे बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से मैथ्यू वेड स्क्वाड को लीड करेंगे, डेविड वार्नर को रेस्ट दिया गया है और ये मतलब घर रिटर्न स्क्वाड में थे लेकिन यहाँ पे घर रिटर्न कर गए हैं। Smith, Travis, Maxwell, Stoinis, Zampa, Josh Inglis squad में है, देख रहे हो पूरी तैयारी कर रही है, कोई भी मौका नहीं देने चाहती अपनी टीम को, थोड़ी भी चूक होने ऑस्ट्रेलिया अपने सारे प्लेयर को यहाँ पे खिला रही है। playing 11 क्या रहने वाला है और टीम एनालिसिस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ऋतुराज गायकवाड़ इंडिया की तरफ से, यशस्वी जायसवाल, ईशान किशन, सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह, शिवम दुबे, रवि बिश्नोई या वॉशिंगटन सुंदर, अक्षर पटेल, अर्शदीप सिंह, आवेश खान, प्रदीप कृष्णा या Mukesh Kumar. Australia Matthew Short, Travis Head, Travis Head को हो सकता है इस मैच में ट्रेविस हेड और ग्लेन मैक्सवेल दो इंपॉर्टेंट प्लेयर है जो कि इस मैच में रेस्ट दिया जाए, एरन हार्डी को लाया जा सकता है। मार्कस स्टोइनिस, स्टीवन स्मिथ या Josh Inglis, Matthew Wade, Tim David, Adam Zampa या Sean Abbott, Tanveer Sangha, Nathan Ellis, Jason Behrendorff, Spencer Johnson, ये आपको playing 11 देखने को मिलेंगे, प्रोबेबल playing 11 है। और इंडिया की तरफ से देख सकते हो तिलक वर्मा को स्क्वाड में लाया जा सकता है, मतलब कि playing 11 में। तो टीम देखो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से कंफर्म नहीं है कि ये फिक्स playing 11 इंडिया की तरफ से तो आपको देखने को मिल रहा है क्योंकि सारे प्लेयर्स अवेलेबल हैं। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से हो सकता है वर्ल्ड कप जीत के आ रहे हैं, स्मिथ बैठे, मैथ्यू वेड तो कैप्टन है इस टीम के, एडम जंपा बैठते हुए दिखाई देंगे और यहाँ पे ट्रेविस हेड भी रेस्ट करते हुए दिखाई दे सकते हैं। ग्लैन मैक्सवेल भी स्क्वाड में है, ग्लैन मैक्सवेल भी आपको रेस्ट करते हुए नजर आ सकते हैं या खेल भी सकते हैं। तो बहुत चेंजेस ऑस्ट्रेलिया की तरफ से playing 11 में, जब तक ऑस्ट्रेलिया का playing 11 प्रॉपर आ नहीं जाता टॉस के बाद टीम डिसाइड नहीं कर लेती मैनेजमेंट टीम या मैंने उनकी डिसाइड नहीं कौन से प्ले प्लेयर्स खेलने वाले हैं कौन से नहीं, तब तक यहाँ पे प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल है कि playing 11 में कौन से टीम अच्छा कर सकती है और कौन से, तो इसके हिसाब से कौन सी टीम जीत सकती है। इसके लिए आप मेरे टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फर्स्ट कमेंट में दे दूंगा। फिर भी आपको इंडिया के भी प्लेयर काफी, जो कि यंग प्लेयर है, t20 में काफी अपना नाम कमा चुके हैं और अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। यशस्वी जायसवाल, ईशान किशन, ऋतुराज राजू, सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह, शिवम दुबे, ये सब प्लेयर देख सकते हो। डेप्थ तक अक्षर पटेल भी आ गए हैं, तो डेप्थ तक बैटिंग है, कम मत आंकना इंडिया को, टीम को। इंडिया भी अच्छा करते हुए नजर आएगी। हाँ, हालांकि थोड़ा ऑस्ट्रेलिया का playing 11 पे फोकस कर लेना। फैंटेसी टीम जो कि आप खेल सकते हो, playing 11 जो कि ड्रीम इलेवन, माई इलेवन किसी भी प्लेटफॉर्म पे आप टीम जो कि ऋतुराज गायकवाड़, रिंकू सिंह, यशस्वी जायसवाल को भी टीम में पिक कर सकते हो, सूर्य कुमार, अक्षर पटेल, अर्शदीप। ऑस्ट्रेलिया की बात करें, Matthew Short, Tim David, Marcus Stoinis, यहाँ पे मैथ्यू वेड और यहाँ पे तनवीर संघा को अपने सीन अबॉट भी खेलता है तो अच्छा पिक होगा playing 11 पे। बाकी ड्रीम इलेवन टीम जो कि मैंने बना रखी है वो आपको देना जरूरी है। तो ड्रीम इलेवन टीम के लिए देख सकते हो Matthew Wade, Surya Kumar, Rinku Singh, Ruturaj Gaikwad, Glenn Maxwell, Marcus Stoinis, Axar Patel और मैथ्यू शॉर्ट। सीन एबॉट, अर्शदीप सिंह और रवि बिश्नोई को टीम 11 में रवि बिश्नोई भी खेलते हुए दिखाई दे सकता है। स्पिन को यहाँ पे थोड़ा मदद मिलेगा इस पिच पे अगर ड्यू नहीं आता सेकंड बैट पे। तो टीम आपको दे दिया। बाकी मेरा telegram channel है, लिंक डिस्क्रिप्शन फर्स्ट कमेंट में दे दूंगा, जरूर ज्वाइन कीजिए जैसा कि बता रहा हूं, और मेरा व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर लीजिए, व्हाट्सएप का नंबर स्क्रीन पे दिख रहा है। वीडियो से तो लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe. मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।